अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। कहते हैं कि अगर अच्छा पड़ोसी हो तो जीवन सुंदर हो जाता है, लेकिन अगर पड़ोसी आतंकी हो तो जीवन नर्क से भी बदतर हो जाता है। भारत के संदर्भ में ये बात सत्य साबित होती है क्योंकि उसे पाकिस्तान जैसा पड़ोसी मिला है जिसने भारत के लोगों का जीवन नर्क के समान बदतर बना दिया है। पाकिस्तान एक प्रकार से आतंक की फैक्ट्री है और वहाँ पर सिर्फ आतंकी तैयार किए जाते हैं और ये आतंकी सप्लाई किए जाते हैं भारत में, भारत की सामाजिक और सियासी संरचना को एक तरह से नष्ट भ्रष्ट करने के लिए। अभी हाल ही में पाकिस्तान के सेना प्रमुख जनरल बाजवा ने ये बयान दिया है कि वो भारत से खून का बदला खून से लेंगे। ये एक प्रकार की चेतावनी दी गई है भारत को, भारत के प्रधानमंत्री को, कि उन्हें अब सावधान हो जाना चाहिए क्योंकि पाकिस्तान पहले तो छिप छिप करके वार करता रहा था, लेकिन अब वो सामने वार करने की चेतावनी दे रहा है। इस पर क्या कहना है श्री SANTBETरा अशोक जी का, जो कि हमारे अखंड मंथन ब्रेकिंग पॉइंट में भारत और पाकिस्तान को लेकर के कई भविष्यवाणियां कर चुके हैं, तो आइए उन्हीं से जानते हैं। तो श्री SANTBETरा अशोक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हमारा सबसे पहला प्रश्न आपसे ये है कि जिस प्रकार से पाक सेना प्रमुख जनरल बाजवा ने जिस प्रकार से भारत से खून का बदला खून से लेने की एक प्रकार से खुलेआम चेतावनी दे दी है, तो क्या आपको लगता है कि अब इमरान खान के मुखौटे के पीछे बाजवा का शासन चलेगा और वो भारत में किसी भी प्रकार की आतंकी गतिविधि को अंजाम दे सकते हैं? विशेष रूप से लोकसभा चुनाव 2019 के आने तक इस प्रकार की संभावना बढ़ती नजर आती है। आपको इस बात की कितनी संभावना लगती है और भारत को किस प्रकार से सचेत हो जाना चाहिए?
देखिए, भारत के लिए पाकिस्तान की तरफ से कोई खतरा नहीं है। भारत जब चाहेगा, पावर में इतना ज़्यादा पाकिस्तान से आ गया कि कभी भी उसको चुटकी में मसल देगा। रही बात वो एटॉमिक आपका जो वार के या एटॉमिक वेपन्स जो है इनके पास जो भी हैं बॉम्ब वगैरह की, उनको यूज़ करने वाली बात, तो वो इनको मौका नहीं मिलेगा। किसी भी हालत में इनको ये मौका नहीं मिलेगा जिस पे ये कूद रहे हैं, क्योंकि यूएस आपका यूएसएसआर ये इनकी मंशा को समझ चुके हैं, इसीलिए इनके ऊपर जो है सैंक्शंस आ रहे हैं और इनका गले तक आ चुका है, गला घुटने वाला है। इनके पास साठ दिन से ऊपर का राशन के लिए इनके पास फॉरेन एक्सचेंज ही नहीं है। तो ये किस बेस पे ये सोच रहे हैं? सिर्फ गिदड़ भपकियां दे रहे हैं। बाजवा जो है, बाजवा के ऊपर मैं आपको जो पहले मैंने भविष्यवाणी की थी कि बाजवा जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वाकांक्षी हैं और उस महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए ये पाकिस्तान में जो है नवाज शरीफ का तख्ता पलट करेंगे। लेकिन वो उन्होंने बड़ा ही सोफिस्टिकेटेड ढंग से किया है कि सामने वाले को ये ना लगे कि ये तख्ता पलट हुआ है। बड़े ढंग से नवाज शरीफ को को ब्लेम करके उनको अंदर और उसके बाद इलेक्शन, और इलेक्शन में अपनी ही गोटी सेट की जो आपके इमरान खान के रूप में उन्होंने जो प्रधानमंत्री चुना है। देखा जाए तो बाजवा जो हैं, अगर बाजवा की चार्ट को, HAFIZ SAIED के चार्ट को और इमरान खान के चार्ट को अगर देखते हैं तो इमरान खान को जो सबसे बड़ी थ्रेट है वो थ्रेट आती है सेवंथ हाउस से। सेवंथ हाउस होता है पत्नी का कारक, और बाजवा भी राशि से के हिसाब से वहीं पे सेट आते हैं। तो इमरान खान का समय ये वाला साल जो है नवंबर तक बहुत ही कष्ट का है, जो मैं पहले भी आपको भविष्यवाणी कर चुका हूँ, बहुत कष्टकारक समय है। ये समय अगर ये निकाल जाते हैं तो फिर शायद 18 महीने जो है इनको ये है खींचतान से कहीं गवर्नमेंट चला सकें। लेकिन इसी बीच में जो तख्ता पलट वाली मेरी जो भविष्यवाणी है, ये हो सकता है कि अगर प्रेशर इंटरनेशनल ज़्यादा आएगा तो आपके जो बाजवा हैं वो आगे होके कमांड को संभाल सकते हैं।
और जिस
और अगर सैनिक शासन या अप्रत्यक्ष रूप से जिस तरीके से सैनिक ही कर रहे हैं पाकिस्तान पे राज, सैनिक का ही राज है, अगर वो उसको अगर आप देखते हैं तो वो भारत के लिए थ्रेट तो है।
जी श्रीसंतबेतरा अशोक जी, और जिस प्रकार से पाकिस्तान में प्रजातंत्र का मुखौटा लगा करके उसके पीछे से सेना जो है वो शासन करती है, तो क्या आपको लगता है कि प्रजातंत्र में सेना का अधिक दखल पाकिस्तान के विभाजन का एक बहुत बड़ा कारण बनेगा?
बिल्कुल रीज़न ये है, देखिए अगर पाकिस्तान से बांग्लादेश जो अलग हुआ उसका उसका भी कारण ये था कि पाकिस्तानी सेना ने बांग्लादेश में बांग्लादेशी मुसलमानों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार किए और जिसका रिजल्ट जो सामने आया कि पाकिस्तान बांग्लादेश प्योर मुस्लिम टोटल होने के कारण भी वो पाकिस्तान से हट गए। सेम चीज़ अब पीओके में चल रही है या बलूचिस्तान में अगर आप देखेंगे तो सेम चीज़ चल रही है। वहाँ पे भी आईएसआई और पाकिस्तानी जो आर्मी है उनकी ज़्यादतियाँ जो है बहुत ज़्यादा, मतलब पानी नाक से ऊपर आ चुका है। जो वहाँ के नेतागण, जो वहाँ के लोग हैं, आवाम जो है, जो जिक्र करता है, जो आप सोशल मीडिया पे भी नज़र आता है और नॉर्मली भी नज़र आता है, उससे साफ लगता है कि वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। और ये अगर इसी तरीके से चलता रहा तो ज़्यादा समय नहीं लगेगा, वो लोग जो है आपस में अगर दोनों तरफ से अटैक होता है, इधर से पीओके पाकिस्तान से अलग होना चाहे और उधर से बलोचिस्तान हुआ, तो पाकिस्तान के बस की बात नहीं है कि दोनों फ्रंट पे वो कुछ कर पाए। तीसरा, उसने अपनी टांग फंसा रखी है कश्मीर के अंदर। कश्मीर में भी वो चाह रहा है किसी तरीके से मैं जो है हिंदुस्तान को जो है परेशान करूं, और उसी को वो अपनी बहुत बड़ी कामयाबी मानता है, और उस कामयाबी का सेहरा जो बनता है वो HAFIZ SAIED के सिर पे बनता है। लेकिन अब जो समय वैसा नहीं है।
जी श्रीसंतबेतरा अशोक जी, और जिस प्रकार से पाकिस्तानी सेना में पंजाबियों का बहुत बड़ा दखल रहा है और अभी हाल ही में कांग्रेस नेता जब सिद्धू इमरान खान के शपथ ग्रहण समारोह में आ, पाकिस्तान गए थे तो एक प्रकार से जनरल बाजवा ने पाकिस्तान से भारत के पंजाबियों पर एक जाल फेंका है और इस बात का भरोसा दिलाया है कि करतार साहब का जो गलियारा है वो खोल दिया जाएगा ताकि यहाँ के जो भारत के जो श्रद्धालु हैं वो पाकिस्तान जा कर के करतार साहिब में दर्शन कर सकें। आपको क्या लगता है कि इसके माध्यम से भी पाकिस्तान आतंकी गतिविधि को बढ़ावा दे सकता है, क्योंकि इसमें भारत के नेताओं का तो उसके उसे बहुत समर्थन मिलेगा क्योंकि उनके तीर्थ स्थान का रास्ता खुला है और इसके एवज में अगर भारत से कुछ मांगा जाएगा और आतंक में सहयोग देने का एक तरह से आश्वासन मांगा जाएगा तो कम से कम कांग्रेस के नेता सिद्धू इस बात पर सहमत हो जाएंगे।
देखिए, इतना आसान नहीं है। ये जो पाकिस्तान की जो सोच है कि बड़ी आसानी से वो पाकि-, पंजाब के थ्रू फिर इंडिया को जो है अस्थिर करे, ऐसा नहीं है। सिद्धू जो है प्योर देशभक्त व्यक्ति हैं, उनके व्यक्तित्व में ऐसी कोई चीज़ नहीं है, उन पे किसी भी तरीके का ऐसा डाउट नहीं करना चाहिए। लेकिन एक बचकानी हरकत उन्होंने कर ली। अगर आपके परिवार में परिवार के मुखिया को नहीं अगर इनविटेशन आया तो आपको जाने का उसमें कहीं पर उसमें आपका सम्मान नहीं हुआ, उल्टा आपकी नाक कटी है। आप क्या मान के गए हैं? या तो आप अपने आप को अपने पिता से ज़्यादा बड़ा समझकर गए हैं। भाई अगर इन इंडिया को किसी को इनविटेशन नहीं मिला तो दोस्ती वाला क्या मतलब है? फॉर्मेलिटी में तो उनको इनविटेशन तो डालना चाहिए था ना, वो इनविटेशन दिया नहीं, और आप इसी चीज़ पे कूदते हुए चले गए कि भैया आपको इनविटेशन नहीं मिला, हमको मिला तो हम बड़े हो गए। ऐसे आदमी थोड़ा ना बड़ा हो जाता। हाँ, वो जो उनकी जो अचीवमेंट जिसको मान रहे हैं, वो जो रास्ता खुलेगा, आपका गुरु गुरु नानक देव जी का जो तीर्थ स्थल है जहाँ पे उन्होंने अपनी अंतिम सांस अपन अपने दिए, तो वो जगह एक तीर्थ है हमारे लिए और वो खुलता है अगर उसमें बिना रो, बेरोक टोक अगर दर्शन के लिए जाते हैं तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है। लेकिन उसके एवज में कुछ ऐसा उनको फैसिलेशन मिलने वाला नहीं है
और
और शायद उनको ऐसा सोचना भी नहीं चाहिए।
SANTBETरा जी, एक और भारत की सियासी पार्टियां जिसमें कांग्रेस प्रमुख रूप से शामिल है, वो विभाजन के आधार पर पहले भी राजनीति करती रही है। पहले उसने धर्म के आधार पर देश को दो टुकड़ों में बांट दिया और अब वो जाति, उपजाति और धर्म के नाम पर भी देश को बांटने का प्रयास कर रही है। तो इस प्रकार से वो अपनी जो सत्ता है उसको बंटवारे के आधार पर चलाना चाहती है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान से भी इस तरह के भरोसे दिलाए जाते हैं भारत को कि जो मोदी को हटाएगा उसको मदद पहुंचाई जाएगी और इस मदद को लेने में कम से कम कांग्रेस और आप जैसी राजनीतिक पार्टियां पीछे हटने वाली नहीं हैं। जिस प्रकार से पाकिस्तान की स्थापना ही बंटवारे के आधार पर हुई और बंटवारा उसका होता ही गया, 1971 में उसका बंटवारा हुआ और अब पाकिस्तान एक बार फिर विभाजन की कगार पर खड़ा है। तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान आने वाले समय में विभाजन के द्वारा ही पूरी तरह से बंट जाएगा और उसका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा?
देखिए, ये तो डेफिनेटली है कि वो लोग जिस तरीके से कंट्रोल कर रहे हैं पाकिस्तान के अवाम को, that is not the democratic way. और जिसमें पाकिस्तान का अवाम जो अगर आप देखेंगे तो त्रस्त है, क्योंकि आर्मी शासन जो है, इनडायरेक्ट आर्मी शासन भी जो है बहुत ज़्यादा कष्टकारी होता है एक सिविलियन के लिए। तो विभाजन का जो आप पांच भागों में बंटने का जो भविष्यवाणी की थी, अब वो बहुत जल्दी इसी टेन्योर में हो सकता है। आपके इमरान खान के टेन्योर में दो विभाजन तो न, निश्चित नजर आ रहे हैं।
जी श्रीसंतबेतरा जी, और पाकिस्तान को लेकर के जहां भारत की मोदी सरकार ने आक्रामक रुख अपनाया है, वहीं भारत की जो कांग्रेस पार्टी है, जो कांग्रेस के नेता हैं, विशेष रूप से उसमें सिद्धू का नाम शामिल किया जाएगा, वो पाकिस्तान की गोद में बैठने के लिए लालायित हैं, क्योंकि उनका कहना है कि उनको जो प्यार जो है उन दो दिनों में मिल गया है वो उन्हें पूरे जीवन भारत में रहने पर नहीं मिला। तो कांग्रेस का पाकिस्तान के प्रति ये जो प्रेम जागा है, इसका क्या असर पड़ने वाला है भारत की राजनीति पर और भारत के समाज पर और भारत के भविष्य पर?
देखिए, जो विपक्ष है या कांग्रेस जो कर रही है, ये कहीं से भी उनकी उन्नति के लिए तर्कसंगत नहीं है, क्योंकि भारत की आवाम पिछले सत्तर साल से सैंतालीस के बाद ये देखती आ रही है कि पाकिस्तान ने एक बार भी हमारे सौ कदम आगे बढ़ने के बावजूद जो है उन्होंने एक कदम आगे जो है मित्रता का नहीं बढ़ाया। इधर ये लोग संधि करते थे, उधर आर्मी जो है फायर खोल देती थी और हमेशा उनका जो है एलओसी पर जो है वो उसका उल्लंघन करके किसी ना किसी तरीके से कोई ना कोई कैजुअलिटी या अस्थिरता अस्थिरता जो है ले आते हैं। तो इन सबको देखते हुए एक क्लियर कट है, हिंदुस्तान की आवाम जो है ये जानती है कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो हमारा पड़ोसी पाकिस्तान है, ये आवाम जानती है। अगर देश का दुश्मन से जाकर अगर आप आप हाथ मिलाते हैं तो आप कौन सी बुद्धिमानी की बात कर रहे हैं? थोड़ी देर के लिए आप दिल को तसल्ली दे सकते हैं कि भैया हाँ, रूलिंग पार्टी जो पाकिस्तान के अगेंस्ट काम कर रही है तो हम उसको सहायता करके एक, एक परसेंट भी नहीं है, हिंदुस्तान की आवाम का एक परसेंट भी नहीं है, वो पॉइंट जीरो वन परसेंट वो विघटनकारी ताकतें जिनकी खुशी के लिए ये लोग जो हैं ऐसे कर रहे हैं, उनके कदमों पे जाके बैठ गए कि भैया हमको आप जो है सत्ता आप ही दिलाओगे। तो वो चीज़ें जो हैं कहीं से भी स्वीकार नहीं है भारत की जनता को, और ये अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाला काम किया। पहला काम जो किया था वो तो मणिशंकर अय्यर जी ने जाके जो पाकिस्तान में जाके जो अपने वक्तव्य दिए दोनों बार, और तीस, तीसरा काम जो है नवजोत सिंह सिद्धू ने कर दिया। जबकि अगर आप उनके प्रोग्राम के उसमें देखिए तो वो जब उनके पास जाके खड़े हुए हैं विश करने के लिए, उन्होंने उसकी तरफ देखा भी नहीं, देखा भी नहीं, कोई सेकंड नहीं किया, कोई देखा नहीं। हाँ, वो बाजवा जरूर जफियां मार रहे थे।
जी श्रीसंतबेतरा अशोक जी, और पाकिस्तान की मीडिया को अगर देखें तो वहाँ पर सिर्फ मोदी के नाम पर ही सारी जो है वो चर्चा चल रही है, क्योंकि पाकिस्तान मानता है कि जब से मोदी जी आए हैं तब से आ, उन्होंने पाकिस्तान का जीना हराम कर दिया है। दूसरी ओर जो है वो भारत की एक प्रमुख पार्टी कांग्रेस जो है वो पाकिस्तान के प्रति हमदर्दी तो जताती ही है, साथ ही साथ मोदी सरकार पर इस बात का भी आरोप लगाती है कि मोदी सरकार के आने के बाद भारत और पाकिस्तान की दोस्ती में दरार पड़ गई है। हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि अभी हाल ही में सिद्धू ने जो जाकर के पाकिस्तान में एक तरह से जो छौंका लगाया है, और इससे आपको क्या लगता है कि कांग्रेस का क्या कोई पुराना एक तरह से कोई कनेक्शन है पाकिस्तान के साथ, और क्या कारण है कि वो मोदी को हटा करके कांग्रेस की सरकार लाना चाहता है, और इसमें उसका क्या हित हो सकता है, क्योंकि लंबे समय से देश में कांग्रेस का शासन रहा है और संभव है कि हो सकता है कि गुप्त रूप से पाकिस्तान के साथ कांग्रेस के नेता किसी न किसी प्रकार का कोई समझौता अभी तक उन्होंने किया हो, क्योंकि जिस प्रकार से मणिशंकर अय्यर और सलमान खुर्शीद जैसे नेता जाकर के पाकिस्तान में खुलेआम मोदी जी का न सिर्फ विरोध करते हैं बल्कि उनको हटाने के लिए वहां से एक तरह से मदद भी मांगते हैं। तो आपको क्या लगता है कि ये आने वाले समय में भारत के लिए कितने खतरे की बात हो सकती है, और भारत के जो नागरिक हैं जो अभी पेट्रोल और डीजल के नाम पर रो रहे हैं उनको इस बात पर जगाने की कितनी आप आवश्यकता महसूस करते हैं? क्योंकि अगर भारत की जनता ने कांग्रेस जैसी देशद्रोही पार्टी और आप जैसी जो जिसका शासन दिल्ली में चल रहा है, ऐसी पार्टियों को के प्रति अगर लोगों को जगाया नहीं गया तो शायद देश का विनाश होने में बहुत कम समय बचा है। आपका क्या कहना है?
देखिए, वो तो कांग्रेस की हरकतों से पता लग गया है। अगर एक पार्टी का अध्यक्ष ये बोलता है कि ये मुस्लिम पार्टी है और उनके जितने भी काम थे सेकुलरिज्म के नाम पर उन्होंने देश में जो है तुष्टीकरण की राजनीति की है, चाहे वो क्रिश्चियनिटी को उन्होंने बढ़ावा दिया है, चाहे वो मुस्लिम्स को डिवाइड करके हमेशा रखा, जबकि अब मुस्लिम जो है देश की विचारधारा में आ रहा है और वो चीज़ पाकिस्तान को कतई पसंद नहीं है, इसलिए उसको शासक स्ट्रोंग नहीं चाहिए। उस पाकिस्तान को शासक चाहिए राहुल गांधी जैसा कमजोर आदमी, जिसको थॉट्स जो हैं कनेक्टेड नहीं होते, कहीं के कहीं पहुंच जाते हैं और वो उनको ये भी नहीं पता लगता कि वो क्या कह रहे हैं। तो उनको वैसा बंदा चाहिए, उनको शासक चाहिए कमजोर। मोदी जी जैसा स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेटर जो जिसने उनके नाक में दम कर दिया है। कश्मीर वाले मुद्दे पे जो आप देखेंगे तो पाकिस्तान बिल्कुल विफल हो चुका है, उसकी छटपटाहट का सबसे बड़ा कारण हुआ है। और दूसरा, अब अपने घर को समझा संभालने पे अगर ये इसी तरीके से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो अपने ही देश की ओर पांच टुकड़े हो जाएंगे इनके।
जी श्रीसंतबेतरा अशोक जी, तो इस जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और हम अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से अपने दर्शकों को जगाना चाह रहे हैं जो कि अभी नींद में सोए हुए हैं, तो कृपया समाचार पत्रों को ध्यान से पढ़िए, देखिए, समाचार पत्रों को पढ़िए। और विशेष रूप से जो सोशल मीडिया पर जो खबरें वायरल हो रही हैं उसमें अधिकांश खबरें जो हैं, अधिकांश समाचार जो हैं वो फेक हैं, झूठे होते हैं। तो ऐसे समाचारों के बहकावे में बिल्कुल ना आएँ। हमारा चैनल देखें, क्योंकि हम अपने चैनल पर बहुत ही एक तरह से जो जो भी जानकारी आपको देते हैं वो बहुत विश्वसनीय होती है। और हमारा जो उद्देश्य है वो आपको जगाना है, ना कि आपके सहारे या आपके आपके माध्यम से किसी प्रकार का कोई आर्थिक एक तरह से मुनाफा नहीं कमाने का हमारा उद्देश्य है। हमारा उद्देश्य सिर्फ आपको जगाना है, देश हित और राष्ट्रहित के संबंध में आपको जगाना है। तो कृपया समाचार पत्र पढ़ें, अपनी जो एक तरह से पढ़ने की आदत है उसको अधिक से अधिक बढ़ाएं, अच्छी किताबें पढ़ें, तभी आपको देश की वर्तमान सामाजिक और राजनीतिक परिस्थितियों की जानकारी मिल सकेगी। लेकिन अगर आप सोशल मीडिया पर झूठी खबरें पढ़ेंगे, देखेंगे, तो इससे आपके दिमाग में न सिर्फ प्रदूषण फैलेगा बल्कि आप वास्तविक स्थिति से भी पूरी तरह से रूबरू नहीं हो पाएंगे। आपने हमारा चैनल अगर अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो हम आपसे एक बार फिर अनुरोध कर रहे हैं कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। हमें देखने के लिए, सराहने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी दर्शकों का हृदय से आभार। नमस्कार।